देव उठानी एकादशी 2023 कब है? देव उठनी एकादशी जाने शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, सामग्री और व्रत नियम। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को सृष्टि के संचालक भगवान विष्णु और समस्त देव चार महीने के बाद विश्राम से जागते हैं, इसलिए इस दिन जब देव देव उठते हैं तो इसे देव उठनी कहते हैं। सनातन धर्म में देवउठनी एकादशी का विशेष महत्व है। इस साल देवउठनी एकादशी तेईस नवंबर को मनाई जाएगी। देवउठनी एकादशी को मिनी दिवाली भी कहा जाता है। देवउठनी एकादशी दिवाली के ग्यारहवें दिन आनी वो आने वाली एकादशी को कहा जाता है। इस दिन देश भर में शादियों का सीजन भी शुरू हो जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को सृष्टि के संचालक भगवान विष्णु और समस्त देव चार महीने के बाद विश्राम से जागते हैं, इसलिए इस दिन जब देव उठते हैं तो इसे देव उठनी एकादशी कहते हैं। इस दिन भगवान विष्णु का खास पूजा करने का विधान होता है। इस दिन शुभ कार्य किए जाते हैं। देव उठनी एकादशी कब है? देव उठनी एकादशी तिथि की शुरुआत 22 नवंबर रात ग्यारह बजकर तीन मिनट पर होगी। देव उठनी एकादशी का समाप्त तेईस नवंबर रात नौ बजकर एक मिनट पर होगा। देव उठनी एकादशी व्रत तेईस नवंबर 2023 दिन गुरुवार को रखा जाएगा। देव उठनी एकादशी व्रत पारण समय 24 नवंबर सुबह छः बजे से सुबह आठ बजकर तेरह मिनट तक होगा। देवउठनी एकादशी में क्या खाना चाहिए? भगवान विष्णु को समर्पित एकादशी व्रत में केला, आम, अंगूर आदि के साथ सूखे मेवे जैसे बादाम, पिस्ता आदि का सेवन किया जा सकता है। इसके अलावा सभी प्रकार फल, चीनी कद कुट चीनी, कुट्टू, आलू, साबूदाना, शंकर शकरकंद, जैतून, नारियल, दूध, बादाम, अदरक, काली मिर्च, सेंधा नमक आदि का सेवन किया जा सकता है। देव उठनी एकादशी पूजा कैसे करें? देव उठनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी घर में साफ सफाई करें। पूजा करने के लिए चौकी पर भगवान विष्णु की तस्वीर या मूर्ति को स्थापित करें। इसके बाद पूरी विधि विधान के साथ पूजा करें। भगवान विष्णु को चंदन और हल्दी कुमकुम से तिलक लगाएं, घी का दीपक जलाएं और प्रसाद भी चढ़ाएं। प्रसाद में तुलसी की पत्ती जरूर डालें। पूजा में पूजा में व्रत कथा पढ़ें और भोग लगाकर आरती करें। व्रत पारण अगले दिन सात्विक भोजन के साथ करें। देवउठनी एकादशी तुलसी पूजन विधि। तुलसी के पौधे के चारों तरफ स्तंभ बनाएं, फिर उस पर तोरण सजाएं, रंगोली से अष्टदल कमल बनाएं, शंख चक्र और गाय के पैर बनाएं, तुलसी के साथ आंवले का गमला लगाएं।
तुलसी का पंचोपचार सर्वांग पूजा करें। दशाक्षरी मंत्र से तुलसी का आह्वान करें। तुलसी का दशाक्षरी मंत्र श्री हिम कलीम ए वृंदावने स्वाहा। घी का दीप और धूप दिखाएं। सिंदूर, रोली, चंदन और नैवेद्य चढ़ाएं। तुलसी को वस्त्र अलंकार से सुशोभित करें। फिर लक्ष्मी अष्टोत्तर या दामोदर अष्टोत्तर पढ़ें। तुलसी के चारों ओर दीपदान करें। ये आपकी देव उठनी एकादशी या ग्यारस का पूजा विधि, शुभ मुहूर्त और कब है देव उठनी एकादशी आप जाने होंगे। धन्यवाद।